है यहाई है यहाई है यहाई यहाई है टो आज के टोपिक एवह हमारे डाइप के रिलेटिब तो करते हैं कि हमारा यह नहीं पता होता की हमारा स्किन टाइप कौन सा है हम makeup हमारे जो skin type है उसके अकड़ेंगी उस करना चाहिए तो हमें पहले पता होना चाहिए कि हमारा जो skin type है वो क्या है तो makeup करने से पहले ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है तो वीडियो को आगे लेने से पहले रोज के तरह मेरी चानल को subscribe कर लो और पास में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर लो ताकि आने वाले हर वीडियो के अपडेट्स आपको मेलती चाहे तो आप देर ना करके चलो शूरू करते हैं ये जो मैं ड्रेस पहलने हूँ आप देख सकते हो ये भी मैं flip card से ली हूँ अगर इसके आपको लिंक चाहिए तो मैं देदूंगे आपको description box में आपकर चाहो तो आप comment करके बता सकते हो इसका मैं review भी कर दूंगी और ये जो make-up है ये make-up की अगर आपको वीडियो चाहिए तो इसको भी मैं एक वीडियो बना के upload कर दो तो let's get started हमारा बेसिकली जो skin type है हमारा टूटल पांच टाइब का skin type है एक है oily skin दूसरा है dry skin then combination skin then acne prone skin unsensitive skin sensitive skin और acne prone skin जो है वो दोनों पासबस सेम ही है ठीक है तो अब हम जानेंगे कि हम अपने जो skin type है उसे कैसे पहले हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा जो skin type है वो क्या है इसके लिए हमें मैं आप लोगों को दो मेथड यूज करना बताऊंगी कि आप लोग कैसे पता कर सकते हो तो आ आप वीडियो को पुड़ा यह चुबए skin type बताने चाह रही हूं यह दोनों boys और girls दोनों के लिए है अप्लिकेबल है यह अगर यह गास लोग भी कर सकते हो और boys लोग भी कर सकते हो तो पहला मेथड पहला मेथड जो है उसे आपको skin type जाने के लिए आपको basic एसा कुछ भी नहीं बहुत ज्यादा मेहनत नहीं करना simple सी चीज है आप एक काम करना जब आप सुबह उड़ते हो उसके बाद आप simple किसी भी mild facial से अपना face को wash कर लिजेगा ठीके फिर उसके बाद एक घंटा तक आपको अपने face को एसे ही छोड़ देना है आज usual एसे ही छोड़ देना है आप इसे अपने face के ऊपर ड्याप करना देन आप लोग देखेगा यह जो एरिया है अगर इसमें oil छुटता है इसका मतलब है आप लोगों का normal skin अगर पूरी face मतलब जो टीशू है अगर पूरा oily हो गया है इसका मतलब आप लोगों का oily skin और अगर पूरा dry है तो dry skin और अग acne prone skin और sensitive skin है वो दोनों screen हमारा जो कुछ भी product आप लोग यूज करते हो अगर आपके face पर react करता है वो reaction करता है आपके शूट नहीं करता है सिर्फ मिनिमाल आपके लिए कुछ-कुछ product आप लोगों को शूट करता है तो आप लोग शियर हो जाएए क्या आप लोगों का है sensitive skin दूसरा जो method है वो है पूरा simple कुछ भी नहीं करना है आप लोगों को सिर्फ आप जो सुबह उड़ते हो आप सोते हो सुबह जब उड़ते हो आप कुछ भी मत करिएगा सिर्फ अपने face को touch करना touch करके आप लोगों को पता चल सकता है कि आप लोगों का skin type कौन सा है अगर आपका जो skin है पूरा oil हो चुका है तो आप लोगों का oily skin अगर आप लोगों का सिर्फ इस एरिया से होता है तो आप लोगों का normal skin अगर आपका पूरा face जो है वो dry है तो आप लोगों का dry skin और आप मुझे लग रही है कि आप लोगों को स्किन टैप जाने पर आप कुछ भी प्रोब्लेम नहीं होगी। बहुत सरे यूटेवर क्या करते हैं ना सिफ एक ही मेथड को बता देते हैं दो मेथड नहीं बताते हैं लेकिन मैं यहाँ पर दो ही मेथड को बताई हूँ आप लोगों को किस तरह आप लोगों को पता चले बहुत सरे लोगों को यह कंफ्यूजन होता है तो मुझे लग रही है कि आप लोगों को कुछ भी confusion नहीं रहा होगा तो वीडियो helpful जरूर रहा होगा आप लोगों के लिए चाहिए प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दो और पास में जो में लाइकन है उसे भी क्लिक कर दो और मेरी वीडियो को लाइक भी कर दो और अपने फ्रेंड्स और फ्यामिल के शाध मेरी वीडियो को शेर भी करो अगर आप चाहते हो कि मैं स्किन टाइप के हुआ इस प्रोड़क्स भी आपको बताओ कि कौन से स्किन टाइप के लिए आप लोग यूज करेंगे कौन से make-up यूज करेंगे तो उसका वीडियो में ज़रूर लेके आओंगी आप नीचे comment में ज़रूर बता ना मुझे कि आप लोगे comment बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आप लोग comment नहीं करते इसलिए आप लोग ज़रूर comment करके बताना तो आप लोग चाहिए मेरी वीडियो को पूरा देखना और मेरी चानल को सब्सक्राइब करना और इसके रिलेटर जो भी क्वेरी से आप मुझे कॉमेंट में बताना ठीके तो मिलती हूँ मेरी नेक्स वीडियो में और ये जो मैं मेक अप की हूँ इसका अगर आपको वीडिय छाहिए तो मुझे जरूर बताना और मेरी चु अभी वीडियो अगे क्या में बनाओंगी कॉनसे वीडियो ये भी मुझे कॉमेंट करके जरूर बताना कि आप लोगों कॉनसा वीडियो चाहिए तो मेरे नेक्स वीडियो में ता-दा लविव उल